दोस्तों, आप सब देख रहे हैं आपका अपना चैनल NIKUNJ motivational story. दोस्तों, महात्मा बुद्ध से किसी ने पूछा, इंसान की सबसे बड़ी गलती क्या है? तो उन्होंने कहा, इंसान को लगता है उसके पास बहुत वक्त है। हम, हमारी भी यही गलती है, हमें लगता है हमारे पास बहुत वक्त है, लेकिन हमारी ज़िंदगी का ये वक्त इतनी तेज़ गति से निकल जाता है, हमें पता ही नहीं चलता। आपका ये वक्त आपको फ्री मिला है, लेकिन फिर भी ये अनमोल है। आप समय के मालिक नहीं बन सकते, पर इसका इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। आप समय को अपनी तिजोरी या बैंक अकाउंट में छुपा के या बचा के नहीं रख सकते, लेकिन आप समय को अपनी मर्ज़ी के अनुसार खर्च ज़रूर कर सकते हैं। लेकिन याद रखना, अपनी ज़िंदगी का गुजर जा, गुजरा हुआ वक्त का एक एक सेकंड भी आप वापस नहीं ला सकते। वैसे तो एवरेज हमारी उम्र साठ से अस्सी साल है, जिसमें से बीस से तेईस साल हम सोने में गंवा देते हैं, जो हमारी ज़िंदगी का लगभग तीस परसेंट हिस्सा है। दस से बारह साल हम काम करने में निकाल देते हैं। हम लगभग नौ साल टीवी, मोबाइल और सोशल मीडिया में खर्च कर देते हैं। हम लगभग चार साल खाने पीने में खर्च कर देते हैं। तीन साल एजुकेशन में खर्च कर देते हैं। बाकी जो समय हमारे पास बचता है उसे आप कैसे खर्च करते हैं? टाइम पैसे से भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है। आप टाइम से जितना चाहे पैसा बना सकते हैं, कमा सकते हैं, लेकिन पैसे से आप टाइम को कभी खरीद नहीं सकते। स्टीव जॉब्स ने कहा, limited so don't waste is living someone else life. अब एक गुड न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़ है। बैड न्यूज़ ये है, टाइम आपकी ज़िंदगी से उड़ जाता है, और गुड न्यूज़ ये है, उस टाइम को उड़ाने वाले पायलट आप खुद हैं। आप कल्पना करें कि आप रोज़ सुबह उठते हैं और आपके बैंक अकाउंट में रोज़ 86,400 सेकेंड्स आ जाते हैं। दिन ख़त्म होने तक ये पैसे अपने आप ख़त्म हो जाते हैं, चाहे आप इसका इस्तेमाल करें या ना करें। ऐसे ही हमारी ज़िंदगी में हर दिन 86,400 सेकेंड्स मिलते हैं, लेकिन क्या आप इस इसका सही से इस्तेमाल करना जानते हैं? आप पैसों को कभी वेस्ट नहीं करते, लेकिन जब बात टाइम की आती है तो उसे ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं। ये एक एक सेकंड आपके पैसे से भी बढ़कर है। लेकिन टाइम आपकी ज़िंदगी से एक बार चला जाता है तो कभी वापस नहीं आता। अगर एक साल की वैल्यू जाननी है तो स्टूडेंट से पूछो, अपने ग्रेड्स की वजह से एक साल ख़राब हो गया। एक महीने की वैल्यू जाननी है तो उस माँ से पूछो जिसने अपने आखिरी महीने में अपने बच्चे को खो दिया। एक दिन की वैल्यू जाननी है तो उस मजदूर से पूछो जिसका घर उसके हर दिन काम करने चलता है। एक घंटे की वैल्यू जाननी है तो उससे पूछो, उन प्रेम करने वालों से पूछो जिन्हें बहुत तरसने के बाद एक घंटा बात करने को मिलता है। एक मिनट की वैल्यू जाननी है तो उस इंसान से पूछो जिसकी बस, ट्रेन या फ़्लाइट लास्ट मिनट में छूट गई हो। एक सेकंड की वैल्यू जाननी है तो उस इंसान से पूछो जिसका एक सेकंड की वजह से एक्सीडेंट होते होते बच गया। हमें लगता है कि हमारा टाइम लोगों की वजह से ख़राब होता है, लेकिन सच ये है, टाइम ख़राब करने की परमिशन हम ही उन्हें देते हैं। उन लोगों को अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा वैल्यू और टाइम कभी मत दो जिनकी ज़िंदगी में आपकी और आपकी कोई वैल्यू ना हो। हर इंसान के अंदर दो आवाज़ें होती हैं, एक वो जो कुछ करना चाहती है, कुछ करना चाहती है और कुछ बनना चाहती है, जो आगे बढ़ना चाहती है, जो ज़िंदगी में जीतना चाहती है, और दूसरी आपको आलसी बनाती है, जो आपको कमज़ोर बनाती है, जो आपको हर पल ये कहती है कि आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि हालात ऐसे हैं, मजबूरियाँ हैं, लोग अच्छे नहीं हैं, ज़िंदगी में सिर्फ परेशानियाँ, तकलीफ़ है। आपको पता है इन दोनों में से कौन सी आवाज़ जीतती है जिसकी आप ज़्यादा सुनते हो, जिसे आप फॉलो करते हो।
जिसकी बात मानते हो। अपनी ज़िंदगी में आप क्या बनते हो, अपने टाइम को आप कैसे यूज़ करते हो, या सब कुछ आप पे डिपेंड करता है। ज़िंदगी आप और वक्त दोनों सबसे बेस्ट टीचर हैं। ज़िंदगी सिखाती है कि आप समय सही और अच्छा इस्तेमाल आप कैसे कर और कर सकते हैं। और समय आपको सिखाता है कि ज़िंदगी कितनी अनमोल और खूबसूरत है। ज़िंदगी उन्हें उन्हें बहुत बड़ी सी लगती है जो दुखी रहते हैं और उन्हें बहुत छोटी लगती है जो ज़िंदगी सेलिब्रेट करते हैं और जो प्यार करते हैं उनके लिए तो जैसे समय दौड़ता है। ये समय आपका है। आप इसका अपनी ज़िंदगी बनाते हैं या बिगाड़ते हैं, सब कुछ आप पे डिपेंड करता है। दोस्तों, आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें।